ये वीडियो एक रेंडम वीडियो नहीं है इस स्टिक्ली फॉर इंवेस्टर्स बेरे टाउन 2 का तसक्रा आजकर बहुत ज्यादा है क्योंकि और कोई तसक्रा है नहीं मार्किट तो आपको मालू है तकरीब हैं कोई एक अरब रुपई की केमपेन है जो के लगाये जाएंगे ये फिजा दिया गया है जो लिनकी तरह बहुत पैसे लग रहे हैं कि इतनी डेड मार्किट में इतनी डेड एकॉनमी में क्या बेरे टाउन 2 चलेगा इसलावलेकुम गाइस मैं अब्दुल्लाखान अमीर आदमी के प्लाटफॉर्म से अमीर आदमी रिस्सेट बेरे टाउन कराची बेरे टाउन 2 का तसक्रा आजकल बहुत जाए है क्योंके और कोई तसक्रा है नहीं मार्किट तो आपको मालू है सिर्फ एक तसक्रा है वो है तो मितलाथ के मताबक तकरीबन कोई एक अरब रुपए की कैमपेइन है जो के एड़िस्मेंट पे लगाए जाएंगे ये पैसे तो रीच मैक्सिमम पीपल अपना मैसेज मैक्सिमम लोगों देख पहुंचाने के लिए बेरे टाउन कराची बेरे टाउन लहोर पिंडी जहा जहां पर बेरे टाउन जाना जाता है वहाँ पर सजाद ही आ गया है दूलन की तरह बहुत पैसे लग रहे हैं सिर्फ एक ही जिक्र है कि बेरे टाउन कराची में क्या होगा कैसे होगा क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है अच्छा और ये वीडियो मैं आपको मतनब़े करता चलों ये वीडियो एक रेंडम वीडियो नहीं है इस ट्रिक्ली फॉर इन्वेस्टर्स या वो लोग जो प्रैक्टिकली बाइंग सेलिंग करते हैं बहरिया टाउन कराची के अंदर ये उनके बारे में है उनके लिए है एंड यूजर से कोई तालुक नहीं है तो बाद में इ कि रेकमेंड किया गया था किसी तोर या यह सिर्फ इन्वेस्टर और डीलर के लिए ही है तो उनके अंदर सेंटिमेंट है इस वक्त कि क्या होगा वह आपस में भी थोड़े से परशान है सोच रहे हैं कि इतनी डेड़ मार्किट में इतनी डेड़ एकॉनमी में क्या बेरे कराची होगी आप देखते हो न्यूज मीडिया चैनल पे और एदर एड़िस्मेंट पे अख़बारों में आपको रेंडम सुसाइटी के आड़ में ज़र आते हैं पिछले दिनों बहुत जदा पिछला एक दो साल बहुत जदा हाइप में गुजरा तो सिर्फ सुसाइटी क के जिकर होगा तो दाइट इस बहुत टाउन कराची टू जिसको हैक्स्टाइग बीटी के टू के साथ आप याद करेंगे जानेंगे कि इसको इस सारी एडविटिसम्ट को इसकी पॉजिटि प्रोश रीम हैंस करने के लिए नीगिटिवीटी क्या हुआ हमने बहुत दफाद बात कर ली उसे छोड़ दे हम इसक्क्क और बात कर रहें इंहां स करने के लिए जो बहतर क्वाइंट से वह यह हैं के बिए इस डिर सिंगार बहुत ज्यादा है बहुत पॉजिटिव है पूरे का पूरा रुजहान ही उस तरफ है और कोई काम ना है ना होगा बेरे टाउन टू के होते हुए पूरे पाकिस्तान में बेरे टाउन टू के होते हुए कोई और काम नहीं होगा किसी भी सुसाइटी में हर डीलर हर इस ही के बारे में सूचेगा और कोशिच करेंगा कि इदर जाके कोई त्यारी मे sub a होगा इतीई घर फॉर्म आथा है जो कौ्स का में को पैसे कमाया जाएंगा किस साइस केंब मुझे नहीं पता था अब पता चल गया के 125,600 यानी 133,266 और बस फिलहाली आ रहा है और विलाज मैंने आपको बताया था क्या आ रहे हैं वो भी आएंगे किस रेट पे आएंगे इस नाट शोर राइट नो रेट अच्छा होगा तो काम अच्छा होगा रेट ज्यादा हुआ तो शायद सिर्फ फॉर्म पर ही काम हो फॉर्म की हाईप बहुत ज्यादा क्रियेट की जाएगी बहुत ज्यादा क्रियेट की जाएगी हिस्तरी ये बताती है तो हट डाले और यह जरूर है कि वह आपको मिलेगा बेरिया दुबारा कोई ऐसा पंगानी लेगा के जी कोई एफेक्टी जाए उसके या वह ज्यादा बेचते चीजों को ओवर सेलिंग कर दे और वो चीजने लोग को ड्रेवर ना हो मेरा नहीं क्याल कि कोई भी इंटेलि है कि बेरिया टाउन टू नहीं आना चाहिए या पहले एफेक्ट इसको क्लियर करें अफला ना वह सारा कुछ चुक्छ यह वीडियों के लिए नहीं है तो इस सारी पांच मिनिट की बहस का लुब लुबाब यह है कि हाइप बहुत ज्यादा क्रियेट होने जा रही है हम अपनी मार्किट में किसको कहते हैं यह फिर पे उठा रखते हैं बात तो बड़ा सोच समझके ट्रेडर्स इसमें एंड यूजर करिए लॉंग टर्म फायदा है फायदा चाहर साल के इंस्टॉल्मेंट में बहुत सरे लोग भी इसको डिनाय करेंगे कि मार्किट के सेंट कU सच डान एकर बस जितनी स्टी भी सेिर्दी में बता सकता है जिनिको मार्किट के सोचते हैं वो मैंने बढ़ा दिया डेव़ल me dag की साथा इस्था इस्था अगाह करता रूंगा एक्सपर्ट राया आपको मिलती रहेगी थैंक्यू सो मच को झाल झाल